प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण।
ये है KRISHI DARSHAN,
ये है KRISHI DARSHAN,
ये है KRISHI DARSHAN.
नमस्कार, स्वागत अभिनंदन आप सभी का भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के कार्यक्रम KRISHI DARSHAN में, और मैं हूं आपके साथ दीपा सिंह। किसान साथियों, किसान और कृषि हमारी अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार माना जाता है। इसीलिए किसानों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए और आत्मनिर्भर बनाने के लिए हमारी सरकार कई तरह की योजनाएं चलाती है। इन्हीं में से एक है प्रधानमंत्री कुसुम योजना। इसका उद्देश्य है सौर ऊर्जा से सोलर पंप को वित्तीय सहायता प्रदान करना, ताकि हमारे किसान सिंचाई के साधन उपलब्ध करा सकें और इसके साथ ही हमारे किसानों की आय में इजाफा हो। तो क्या है ये कुसुम योजना और कैसे हमारे किसान साथी इस योजना से जुड़ सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं, आज कार्यक्रम KRISHI DARSHAN में हम इसी के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए देर किस बात की, आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। लेकिन उससे पहले देख लेते हैं हमारा पहला सेगमेंट, खबरें खेती की।
किसान भाइयों नमस्कार, खबरें खेती की में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं खेती से जुड़ी आज की कुछ खास खबरें। वैज्ञानिकों ने कॉटन डस्ट से तैयार किया वर्मी कंपोस्ट खाद। इस साल इकतीस दशमलव सत्तावन करोड़ टन रहेगा खाद्यान्न फसलों का उत्पादन। मृदा में कार्बन तत्व बढ़ाना आज की जरूरत। केवीके नोहर को स्थायी भवन मिलने से पशुपालकों को मिलेगा लाभ और किसान भाई तिल में करें फली छेदक का नियंत्रण। कृषि विज्ञान केंद्र काजरी पाली के वैज्ञानिकों ने वर्मी खाद तैयार करने का नया तरीका ईजाद किया है। यहाँ कॉटन डस्ट, डीकंपोजर और केचुए की मदद से वर्मी खाद तैयार की गई है। कृषि विज्ञान केंद्र पाली के वैज्ञानिकों ने कॉटन डस्ट से वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार किया है, जो गुणवत्ता में गोबर और केचुए से तैयार होने वाले वर्मी कंपोस्ट से बेहतर है। लैब जांच में पोषक तत्वों की मात्रा सामान्य वर्मी खाद से ज़्यादा पाई गई है। कृषि विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर धीरज सिंह ने बताया कि पाली जिले में कॉटन डस्ट बड़ी समस्या बनता जा रहा है। डस्ट से जल, वायु, मृदा प्रदूषण को बढ़ावा मिल रहा है। केवीके ने डस्ट के निस्तारण के लिए वर्मी खाद बनाने का प्रयोग शुरू किया है, जिसमें केंद्र के वैज्ञानिकों को सफलता मिली है।
उन्होंने बताया कि शहर की एक कॉटन मिल से प्रतिदिन 2000 किलो डस्ट निकलता है। इस डस्ट को वर्मी खाद में बदलने के लिए अलग-अलग प्रयोग करके देखे गए हैं, उनमें ये तरीका प्रभावी पाया गया है। उन्होंने बताया कि वर्मी खाद बनाने के लिए पहले कॉटन डस्ट को फव्वारे की सहायता से पानी में भिगोया जाता है और 20 से 25 दिन सड़ने दिया जाता है। इसके बाद वेस्ट डिकम्पोजर और केचुए छोड़ दिए जाते हैं। उन्होंने बताया कि बिना गोबर डाले ही तीन से चार महीने में वर्मी कंपोस्ट खाद बनकर तैयार हो जाता है। यदि किसान गोबर का उपयोग करना चाहते हैं तो इसमें पिचहत्तर पच्चीस के अनुपात में क्रमशः कॉटन डस्ट और गोबर खाद का उपयोग किया जा सकता है। पोषक तत्वों में यह मात्रा सामान्य वर्मी कंपोस्ट खाद से अधिक है। उन्होंने बताया कि कॉटन डस्ट यहाँ फ्री में उपलब्ध है, जबकि एक ट्रॉली गोबर की लागत तीन से चार हजार रुपये आती है। वहीं कॉटन डस्ट से तैयार खाद को पाँच टन प्रति हेक्टेयर की दर से उपयोग किया जाता है। यह मात्रा सामान्य वर्मी खाद से आधी है। उन्होंने बताया कि तैयार वर्मी खाद का उपयोग सभी फसलों में किया जा सकता है। कृषि मंत्रालय द्वारा जारी चौथे अग्रिम अनुमान के अनुसार इस साल खाद्यान्न फसलों का उत्पादन इकतीस दशमलव पाँच सात करोड़ टन रहने का अनुमान है। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने वर्ष 2021-22 में फसल उत्पादन को लेकर चौथा अग्रिम अनुमान जारी किया है। जारी अनुमान में गेहूं कपास का उत्पादन कम रहने की संभावना जताई गई है, जबकि धान, तिलहन और दलहनी फसलों का रिकॉर्ड उत्पादन होना बताया गया है। कृषि मंत्रालय ने कहा कि गेहूं की पैदावार 11 करोड़ टन लक्ष्य के मुकाबले 10.68 करोड़ टन हुई है। यह पिछले फसल वर्ष 2020-21 के 10.95 करोड़ टन के मुकाबले कम है। मंत्रालय का कहना है कि गेहूं उत्पादक राज्यों में बुवाई क्षेत्र कम रहने और जनवरी-फरवरी के मध्य तापमान में हुई बढ़ोतरी से गेहूं का उत्पादन कम रहा है। जारी उत्पादन रिपोर्ट में चावल का उत्पादन 13.29 करोड़ टन होने का अनुमान है, जबकि एक साल पहले की इसी अवधि में 12.44 करोड़ टन चावल का उत्पादन हुआ था। दलहनी फसलों के उत्पादन में पिछले साल से बढ़ोतरी देखने को मिली है। वर्ष 2020-21 में 2.55 करोड़ टन दालों का उत्पादन हुआ था, जबकि इस साल 2.77 करोड़ टन दलहन उत्पादन का अनुमान लगाया गया है। वहीं कपास का उत्पादन 3.52 करोड़ गांठ से कम होकर 3.12 करोड़ गांठ रहने का अनुमान है। कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर एन एस राठौड़ ने कहा कि खेती को बचाने के लिए मृदा में कार्बन के साथ सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ाने की जरूरत है। कृषि विश्वविद्यालय उदयपुर में जैविक खेती नेटवर्क परियोजना के तहत राष्ट्रीय जागरूकता दिवस कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम को विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर एन एस राठौड़, भारतीय कृषि प्रणाली अनुसंधान संस्थान मोदीपुरम के निदेशक डॉक्टर ए एस परमार, परियोजना के राष्ट्रीय प्रभारी डॉक्टर एन रविशंकर, कुलपति एन एस राठौड़ ने कहा कि दुनिया के 190 देशों में जैविक खेती की जा रही है। भारत में जैविक खेती करने वाले किसानों की संख्या सबसे ज़्यादा है। उन्होंने कहा कि मृदा को बचाने के लिए मिट्टी में कार्बन और सूक्ष्म जीवों की संख्या बढ़ाने की आवश्यकता है। जैविक खेती से ही दोनों तत्वों को संरक्षित किया जा सकता है। उन्होंने ब्लॉकचेन तकनीकी का जैविक कृषि में उपयोग बढ़ाने पर बल दिया। मोदीपुरम कृषि संस्थान के निदेशक डॉक्टर ए एस पंवार ने कहा कि जैविक खेती में राजस्थान का देश में दूसरा स्थान है। उन्होंने बताया कि विष युक्त खाना खाने से अपने परिवार, प्रदेश, देश को बचाने के लिए किसानों को जैविक और प्राकृतिक खेती से जोड़ना समय की मांग है। उन्होंने बताया कि राजस्थान में मिट्टी में जीवांश की मात्रा काफ़ी कम है। जो किसान जीरो दशमलव एक प्रतिशत या इससे ज़्यादा जैविक कार्बन मिट्टी में बढ़ाते हैं, उन किसानों को आर्थिक लाभ मिलना चाहिए। कार्यक्रम को जैविक खेती परियोजना के राष्ट्रीय प्रभारी डॉक्टर एन रविशंकर ने भी संबोधित किया। उन्होंने बताया कि भारत में कुल बुवाई क्षेत्रफल के दो दशमलव चार प्रतिशत क्षेत्र में ही जैविक खेती हो रही है। उन्होंने बताया कि जैविक खेती बोलना सरल है, लेकिन जैविक को अपनाना काफ़ी कठिन है। जैविक खेती के लिए ठोस कार्य योजना की ज़रूरत होती है, जिसमें किस्म चुनाव, रोग कीट खरपतवार प्रबंधन महत्वपूर्ण बिंदु है। केवीके नौहर के नवनिर्मित भवन का लोकार्पण स्थानीय विधायक अमित चाचाण ने किया। उन्होंने कहा कि केवीके को स्थायी भवन मिलने से नौहर, भादरा और रावतसर तहसील क्षेत्र के किसानों को लाभ मिलेगा। कृषि विज्ञान केंद्र नौहर के नवनिर्मित भवन का नौहर विधायक अमित चाचाण ने फीता काटकर लोकार्पण किया। श्री चाचाण ने कहा कि कृषि विज्ञान केंद्र को स्थायी भवन मिलने से अब आवासीय पशुपालक प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित हो सकेंगे। नौहर, भादरा और रावतसर तहसील क्षेत्र के किसानों को केवीके का समुचित लाभ अब मिलना शुरू हो जाएगा। केंद्र पर नई तकनीक आधारित प्रदर्शन लगाए जाएंगे, जिनसे सीखकर किसान अपनी आय बढ़ा सकेंगे। कार्यक्रम को राजस्थान पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय बीकानेर के कुलपति डॉक्टर सतीश गर्ग ने भी संबोधित किया। उन्होंने कहा कि कृषि पशुपालन से जुड़ी तकनीक के प्रचार प्रसार का अब दायरा और बढ़ जाएगा। इस मौके पर कुलपति ने पशुपालकों को पशुओं में फैली लंपी स्किन डिजीज के बचाव के बारे में भी जानकारी दी। अटारी जोधपुर के निदेशक डॉक्टर एस के सिंह ने बताया कि हनुमानगढ़ जिले में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का ये दूसरा केंद्र है जो पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय के अंतर्गत संचालित है। इस केंद्र के द्वारा किसानों को कृषि और पशुपालन से जुड़ी जानकारी समान रूप से पहुंचाई जा रही है। राजूवास के प्रसार शिक्षा निदेशक डॉक्टर राजेश कुमार ढूढ़िया ने बताया कि कार्यक्रम के दौरान कृषि विज्ञान केंद्र नौहर के द्वारा लंपी स्किन डिजीज और चने की उन्नत खेती फोल्डर का विमोचन भी अतिथियों के द्वारा किया गया।
किसान भाइयों, तिल की फसल को फली छेदक कीट नुकसान पहुंचाता है। उचित रसायनों का उपयोग करके फसल में होने वाले नुकसान को रोका जा सकता है। तिल की फसल में फली छेदक कीट का प्रकोप अक्टूबर माह तक पाया जाता है। इस कीट की सुंडी पत्तियों, फूलों और फलियों को हानि पहुंचाती है। कीट की लटें जाला बनाती हैं, जिससे फूल पत्तियां गुच्छे के रूप में नजर आने लगती हैं। इससे पौधे की बढ़वार रुक जाती है। इस कीट के नियंत्रण हेतु क्यूनोलफोस 25 ईसी एक लीटर प्रति हेक्टेयर अथवा कार्बोरिल 50 प्रतिशत घुलनशील चूर्ण दो से तीन किलो प्रति हेक्टेयर की दर से फूल फली बनते समय छिड़काव करें। किसान भाइयों, खबरें खेती की में आज इतना ही। आप देखते रहिए KRISHI DARSHAN। नमस्कार।
किसान साथियों, कार्यक्रम में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री कुसुम योजना के बारे में। ये भारत सरकार की एक ऐसी अभिनव योजना है, एक ऐसी महत्वाकांक्षी योजना है जिसके माध्यम से हमारे किसान जो है वो सिंचाई के साधन आसानी से उपलब्ध कराए जाएंगे और इसके लिए सरकार वित्तीय सहायता भी प्रदान करती है। सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए हमारी सरकार सोलर पैनल पर वित्तीय सहायता प्रदान करती है, जिसके माध्यम से हमारे किसान सिंचाई कर सकते हैं। और इसके साथ ही जहां पे फसल खराब हो जाती है या हमारे किसान सोलर पैनल लगाने में असमर्थ हैं, उनके लिए भी ये योजना बहुत ही अभिनव प्रयास के रूप में साबित हुई है। क्या है ये योजना, कैसे हमारे किसान साथी इस योजना के माध्यम से जुड़ सकते हैं, इसकी क्या पात्रता है, किस तरह से रजिस्ट्रेशन करें, किस तरह से हमारे किसान इस योजना का लाभ उठाएं, आज हम इन तमाम बातों पर जानकारी लेंगे। और इन तमाम बातों पर जानकारी देने के लिए आज कार्यक्रम में हमने खास आमंत्रित किया है इस विषय के विशेषज्ञ राकेश कुमार पाटनी जी को। आप हैं उपनिदेशक उद्यान दुर्गापुरा जयपुर। और इसके साथ ही किसान साथियों, आपको बता दें कि पाटनी साहब पूर्व में PM KUSUM YOJNA के प्रभारी भी रह चुके हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है पाटनी साहब कार्यक्रम KRISHI DARSHAN में।
नमस्कार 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 किसान भाइयों, नमस्कार।
पाटनी साहब, सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री कुसुम योजना क्या है और इसको चलाने का हमारी सरकार का क्या उद्देश्य है?
देखिए, जैसा कि आपने बताया कि ये भारत सरकार की योजना है, नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय जो भारत सरकार का है, उन्होंने ये PM KUSUM YOJNA देश में लागू की है। ये समस्त देश के अंदर है। PM KUSUM YOJNA का पूरा नाम जो है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान है। इसमें मुख्य रूप से तीन कंपोनेंट है इस योजना के अंदर। इसका शॉर्ट नाम जो है PM KUSUM YOJNA है। PM KUSUM YOJNA के तीन कंपोनेंट हैं, कंपोनेंट ए, कंपोनेंट बी और कंपोनेंट सी। जो कंपोनेंट ए है वो है जो बड़े-बड़े कृषक हैं जिनके पास में ज़मीन बेकार पड़ी हुई है, उस पर सोलर पैनल लगा के और उसकी बिजली का उत्पादन करके सरकार को बिजली देवें और उससे इनकम प्राप्त करें। कि सरकार, किसानों के पास बहुत सी बंजर ज़मीन पड़ी हुई है और बंजर ज़मीन काम नहीं आ रही तो उस पर सोलर पैनल का लगा के सौर ऊर्जा उत्पादन करें और उसको जो उस ज़िले का या उस राज्य का जो डिस्कॉम है, जो विद्युत वितरण निगम है, वो उसको एक निश्चित दर पर क्रय करता है। तो वो जो है वो कंपोनेंट ए है। एक कंपोनेंट बी है जिसके अंदर जहाँ बिजली की सुविधाएँ नहीं है, जिन खेतों में बिजली की सुविधाएँ नहीं है या ऑफ ग्रिड एरिया है, वहाँ पे भी सरकार ने सोलर पंप सेट लगाने के लिए इस, इसी योजना के तहत अनुदान दिया है। तीसरी जो योजना है वो कंपोनेंट सी है। कंपोनेंट सी योजना उन कृषकों के लिए है जिनके यहाँ पहले से बिजली कनेक्शन है और वो बिजली कनेक्शन के साथ साथ अगर सौर ऊर्जा उत्पादन भी करना चाहते हैं या सौर ऊर्जा पंप सेट भी लगाना चाहते हैं तो सौर ऊर्जा पंप सेट लगा के वो सब्सिडी पे सौर ऊर्जा पंप सेट लगाएंगे और उसमें जो अधिक उत्पादन होगा, जो काम उनके पंप सेट में आ जाएगी वो तो बिजली वहाँ काम आ जाएगी, बची हुई बिजली को वो सरकार को बेच सकते हैं। तो इस तरह से कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट मुख्य रूप से हैं जो PM KUSum YOJNA के तहत चलाए जा रहे हैं।
बिल्कुल पाटनी साहब, आपने बहुत ही सही बात की कि अब हमारे जो धोरों की धरती के जो अन्नदाता है वो अन्न के साथ साथ बिजली का उत्पादन भी कर सकेंगे, क्योंकि हमारी सरकार जो है वो सोलर पंप पर वित्तीय सहायता दे रही है। और इसके तहत आपने जैसा कि बताया कि तीन तरह के कंपोनेंट की आपने बात करी, हम जानना चाहेंगे आपसे कि कंपोनेंट बी क्या है और कैसे इसका हम फ़ायदा ले सकते हैं।
कंपोनेंट बी जो है वो पीएम कुसुम का उन किसानों के लिए है जिनके यहाँ अब वर्तमान में बिजली की सुविधा नहीं है। जो डीजल पंप सेट्स हैं, जो कि बहुत महंगा डीजल आता है, उस पंप सेट से पानी को ज़मीन से निकाल रहे हैं या फार्म पॉन्ड से निकाल रहे हैं, तो उसको बचाने के लिए भारत सरकार ने पीएम कुसुम कंपोनेंट बी योजना चालू की है। इसमें जो काश्तकार हैं उन्हीं काश्तकारों के यहाँ पंप सेट लगता है जिनके आसपास बिजली की सुविधाएं नहीं है। उन किसानों को लगभग 60% अनुदान पे भारत सरकार के द्वारा 60% अनुदान देय है। जो किसान पंप सेट की लागत आती है उस लागत पे 60% अनुदान भारत सरकार द्वारा दिया जाता है और बचा हुआ जो 40% है वो कृषक हिस्सा राशि होती है जो किसान स्वयं लगा सकता है या किसी भी बैंक से 40% में से 30% किसी भी बैंक से ऋण लेके और उसका कृषि हिस्सा राशि के रूप में जमा करा सकता है। तो इसमें मुख्य रूप से 3 एच पी, पाँच एच पी और साढ़े सात एच पी के ए सी और डी सी पंप, मय सोलर पैनल और पंप सेट के साथ में हम कुल लागत का 60% अनुदान देते हैं।
जी पाटनी साहब, आपने बहुत ही अच्छी बात कही कि हमारे किसान जिनके पास बंजर खेत है, अब उनके पास अगर सिंचाई के साधन नहीं है तो वो इन पंपों की सहायता से सिंचाई कर सकते हैं। इसके साथ ही आपसे जानना चाहेंगे पाटनी साहब कि अगर हमारे किसान इस योजना से जुड़ना चाहें तो सबसे पहले बात आती है रजिस्ट्रेशन की, तो कहाँ रजिस्ट्रेशन करें?
इसके लिए किसान, जो भी किसान इच्छुक हैं, जिनके यहाँ विद्युत कनेक्शन नहीं है, जिनके पास में सिंचाई के स्रोत हैं और जिसके पास में ज़मीन है, वो किसान इसके लिए आवेदन कर सकता है। आवेदन के लिए कृषि विभाग की वेबसाइट पे या पोर्टल पे, राज किसान पोर्टल जो कृषि विभाग का बनाया हुआ है, उस पोर्टल पे स्वयं अपने S S O I D से या ई मित्र के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। आवेदन के लिए जो मुख्य चीज़ें चाहिए उसको, एक तो जमाबंदी चाहिए उसको, या जमाबंदी की जगह पासबुक हो ज़मीन की तो वो लगा दें, साथ में सिंचाई का स्रोत का प्रमाण पत्र चाहिए और एक प्रमाण पत्र उसको अपना स्वयं देना है कि मेरे पास वर्तमान में कृषि विद्युत कनेक्शन नहीं है। तो ऐसे काश्तकार जो हैं वो राज किसान पोर्टल पे जाके या तो खुद के S S O I D से या ई मित्र की सहायता से इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और वरीयता के आधार पे, ऑनलाइन एप्लीकेशन के आधार पे इसमें कृषकों की वरीयता सुनिश्चित हो जाती है और वरीयता के आधार पे पहले आओ पहले पाओ के आधार पे हम इनको सौर ऊर्जा पंप संयंत्र के लिए अनुदान किसानों को देते हैं। इसके लिए हमने भारत सरकार के द्वारा कंपनियां रजिस्टर्ड कर रखी है। उन रजिस्टर्ड कंपनियों में से किसी भी एक कंपनी का, जिस कंपनी का काश्तकार चाहता है उस कंपनी का पंप सेट लगाने के लिए उसको उस, उस जो ई मित्र पे अप्लाई कर रहा है उसके साथ उसका उसको वो लगाना पड़ता है कि भाई इस कंपनी के लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, उसके आधार पे हम कंपनी के नाम से वर्क ऑर्डर जारी करके और कृषक को 40% कृषक तरह से कृषक से जमा करा के शेष हिस्सा जो है वो सीधा हम कंपनी को ट्रांसफ़र करते हैं।
देखिए किसान साथियों, ये बात बहुत ही अहम है कि आप आवेदन कहाँ करें। जैसा कि पाटनी साहब ने बताया कि आवेदन के लिए आप राज किसान साथी पोर्टल पे जाएं, अपने S S O I D से आप आवेदन करें या फिर आप ई मित्र से भी आवेदन कर सकते हैं। अब पाटनी साहब आपसे पूछना चाहेंगे कि कौन से किसान इसके लिए पात्र होंगे, क्योंकि हमारे देश में कई तरह के लघु किसान, लघु और सीमांत किसान हैं, काश्तकार हैं, मध्यम वर्गीय किसान हैं, तो कौन से किसान इसके लिए पात्र होंगे या सभी किसान इसमें आवेदन कर सकते हैं, इसके बारे में आपसे जानना चाहेंगे।
देखो, भारत सरकार की इस योजना में सभी तरह के किसानों को पात्र माना गया है। पात्रता के अंदर मुख्य रूप से ये रखा गया है कि आपको जितना बड़ा पंप सेट लगाना है उतनी ज़मीन आपके पास आवश्यक है। अगर आप तीन एच पी का पंप सेट लगाना चाहते हैं तो मिनिमम पॉइंट फोर मतलब एक एकड़ ज़मीन होना चाहिए। अगर पाँच एच पी का लगाना चाहते हैं तो पॉइंट सेवन फाइव हेक्टेयर ज़मीन होनी चाहिए। अगर आप साढ़े सात एच पी का लगाना चाहते हैं तो कम से कम एक हेक्टेयर ज़मीन होनी चाहिए। तो ये न्यूनतम ज़मीन है। अधिकतम आपके पास कितनी भी ज़मीन हो, इसमें लघु काश्तकार हो, सीमांत काश्तकार हो, एससी का काश्तकार हो, एसटी का हो, सामान्य काश्तकार हो, सभी कृषकों को हम इसमें अनुदान के लिए पात्र हैं। एक विशेष योजना राज्य सरकार के द्वारा इस साल बजट में शामिल की गई है, वो ये है कि जो एससी और एसटी के किसान हैं, उन एससी और एसटी के किसानों को पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति सेट अतिरिक्त अनुदान और दिया है। जो साठ प्रतिशत अनुदान तो आपको दे ही रहे हैं हम, तीस परसेंट भारत सरकार का, तीस परसेंट राज्य सरकार का, उसके अलावा पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति कृषक प्रति सेट हम एससी और एसटी के किसानों को अतिरिक्त अनुदान इस योजना के अंदर दे है।
जी पाटनी साहब, हमने रजिस्ट्रेशन की बात कर ली, पात्रता की बात कर ली, अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि हमारे किसानों को इस योजना का लाभ उठाने के लिए किन-किन दस्तावेजों की आवश्यकता पड़ती है।
इसके लिए जो मुख्य दस्तावेज है वो है भूमि की जमाबंदी। किसान के पास अपनी भूमि की जमाबंदी होनी चाहिए। जमाबंदी के साथ अगर जमाबंदी नहीं है तो उसके पास भूमि की पासबुक होनी चाहिए। तो भूमि की पासबुक, जमाबंदी साथ में, क्योंकि अपन को इसको सिंचाई के स्रोत पे लगाना है, तो सिंचाई के स्रोत का प्रमाण पत्र कि उसके पास में कुआं है, नलकूप है या फार्म पौंड है, जो भी ज, या जल होज है, खेत तलाई है, जो भी सिंचाई का जल स्रोत है, सभी तरह के जल स्रोत पे हम इसमें अनुदान दे रहे हैं। तो भूमि की जमाबंदी हो गई, सिंचाई का जल स्रोत हो गया। तीसरी जो पात्रता है वो ये है कि उसके पास में पूर्व में कृषि विद्युत कनेक्शन नहीं होना चाहिए। अगर कृषि विद्युत कनेक्शन है तो उसको हम इस योजना में लाभ नहीं देते। तो तीन मुख्य पात्रता है, उसके आधार पे वो किसान अप्लाई कर सकता है। जो काश्तकार ये पात्रता रखते हैं उनको हम अनुदान दे देते।
तो कुल मिलाकर पाटनी साहब, बात यह है कि जो हमारे किसान जिनके पास बिजली की व्यवस्था नहीं है, सिंचाई के साधन की व्यवस्था नहीं है, या जो सोलर पंप खरीद नहीं सकते हैं, उसको खरीदने में असमर्थ हैं, खासतौर पर उनके लिए ये योजना है। और इसके लिए आपको बता दें कि पहले बिजली कनेक्शन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर जिनके पास बिजली कनेक्शन हुआ वो किसान इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। पाटनी साहब, आपसे जानना चाहेंगे, जैसे आपने बात करी यूएसपीसी की, तो यूएसपीसी क्या है, कैसे हमारे किसान साथी इस योजना से जुड़ सकते हैं और लाभ ले सकते हैं, इसके बारे में भी आपसे जानना चाहेंगे।
ये उस जगह पे काम में ली जाती है जहाँ पे किसानों के पास में बिजली कनेक्शन नहीं है।
हम्म।
अब चूंकि वहाँ पे किसान ये लगा लिया सौर पंप ऊर्जा पंप संयंत्र, तो सौर ऊर्जा पंप संयंत्र से राजस्थान राज्य में लगभग 300 दिन तक बिजली का उत्पादन होता है और किसान को अधिकतम सिंचाई के लिए 100 से सवा सौ या डेढ़ सौ दिन तक बिजली चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
जो बची हुई डेढ़ सौ दिन की बिजली का जो उपयोग, जो उत्पादन हो रहा है, उसका उपयोग कहाँ करें, कैसे करें, इसके लिए ये USPC universal solar pump controller योजना, इसमें खाली जो आपका सोलर पंप सेट है उसमें एक कंट्रोलर और लगाया जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
उस कंट्रोलर के माध्यम से वो सौर ऊर्जा पंप संयंत्र के साथ साथ में उसके आवश्यक जो बिजली के उपकरण हैं, जैसे आपके चा, चारा काटने की मशीन है, कुट्टी काटने की मशीन है, उसके बाद में घरेलू आटा चक्की है, घर का बिजली है, उन सबको भी वो उपयोग कर सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो बची हुई डेढ़ सौ दिन की बिजली है उसका उपयोग वो घरेलू कामों में ले सकता है, ताकि उसके 300 के 300 दिन की उत्पादित बिजली का भरपूर उपयोग हो। तो इसके लिए भी राज्य सरकार के द्वारा 60% अनुदान देय है।
हम्म।
जो इसकी कॉस्ट आती है उस कॉस्ट पे सत्तर साठ प्रतिशत अनुदान है, चालीस परसेंट कृषक राशि जमा करानी पड़ेगी।
जी।
तो इस योजना से काश्तकार 300 दिन की उत्पादित बिजली पूरी की पूरी उपयोग कर सकता है।
जी। तो पाटनी साहब, इसका मतलब ये है कि कुल मिलाकर हमारे किसान इससे ना केवल सिंचाई कर सकेंगे बल्कि अपने घरों में भी बिजली का उत्पादन करके बिजली का इस्तेमाल कर सकेंगे। यानी कि अब हर घर में सवेरा होगा, हर घर में रोशनी का सवेरा होगा और अंधेरा छटेगा। इसका मतलब ये योजना हमारे किसानों के लिए वाकई में एक अभिनव पहल है, एक महत्वाकांक्षी योजना है और इससे ना केवल हमारे किसानों को सिंचाई के साधन मुहैया होंगे बल्कि उनकी आय में भी इजाफा होगा। यानी कि कुल मिलाकर आम के आम और गुठलियों के दाम, इस तरह की ये योजना है। पाटनी साहब, आप हमारे कार्यक्रम में आए और आपने ढेर सारी जानकारी कुसुम योजना के संदर्भ में हमारे किसानों को बताई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो किसान साथियों, आज कार्यक्रम में हमने जाना प्रधानमंत्री कुसुम योजना के बारे में। अब हमारे किसानों को सिंचाई की तरफ देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारी सरकार जो है वो सौर ऊर्जा से संचालित जो भी सोलर पंप है उसमें वित्तीय सहायता दे रही है। तो उम्मीद है कि हमारे किसान भी इस पूरी योजना का लाभ उठाएंगे। लेकिन फिर भी आपके मन में किसी तरह के कोई सवाल हो या इससे संबंधित कोई प्रश्न हमसे पूछना चाहते हो तो उसके लिए आप हमें पत्र लिख सकते हैं। और पत्र लिखने के लिए हमारा पता है कार्यक्रम KRISHI DARSHAN, DD Rajasthan, Doordarshan केंद्र जयपुर। और किसान साथियों, आप हमें पत्र ना लिख पाएँ तो हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है KRISHI DARSHAN Jaipur at the rate Gmail dot com. और हमेशा की तरह हमें रहेगा आपके पत्रों और आपके ईमेल्स का इंतज़ार। किसानों की बात, किसानों के साथ और किसानों का विकास, इन सभी का दर्पण है आपका अपना कार्यक्रम KRISHI DARSHAN। तो आज कार्यक्रम KRISHI DARSHAN में फिलहाल के लिए बस इतना ही। लेते हैं आपसे आज्ञा, लेकिन फिर हाजिर होंगे आपके अपने कार्यक्रम KRISHI DARSHAN में खेती किसानी की एक नई जानकारी को लेकर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए पूरी टीम को दीजिए आज्ञा। नमस्कार।